लुए टॉप टेम प्राइट पीस कोड़ इंडिया और फोकस इजों कुटिंग एस लोमें नॉलेज और बेंच्मार्किंग वर्ल्ड ग्लास बिंग्टेंग एक्सेल्स विथ गाइट अपड़ता है हम लोग एक अभियान चला रहे हैं जो की स्वराज को जो की पारदर्शता को जवाब देही को फरस्ताचार के खिलाफ जिस वजे से आम आदमी पार्टी बनी थी और जिन उसूलों से भटकती हुई आज दिख रही है उसको आगे बढ़ाने के लिए हम लोग इसको चला रहे ह आगे चल कर हो सकता है हो सकता है अगर दो मापदंड हमने पार कर लिए तो हो सकता है कि आगे चल कर कभी इसको पुलिटिकल पार्टी का शेप दिया जा सकता है ये दो मापदंड क्या है पहला तो हमको इस अभियान में इस नए संगठन में ये कायम करके दिखाना होगा कि ये संगठन स्वराज की भावना, नीती और उसके प्रिंसिपल्स के साथ हम चला रहे हैं और दूसरा हमको ये दिखाना पड़ेगा कि हम बड़े बड़े देश के सवालों से जूज रहे हैं और उसमें बहुत सारे लोग जुड़ गए हैं देश के उसके बाद ये सवाल उड़ सकता है इसलिए हमने बोला है कि कुछ दिनों बाद, कुछ महीनों बाद, शायद साल, दो साल बाद इसकी पूरी समिक्षा होगी और उसके बाद ये फैसला लिया जाएगा कि इसका आगे क्या होगा लेकिन आज ये पुलिटिकल पार्टी नहीं है, एक अधियान है, उसका एक तंगठनात्मक रूप होगा जो कि आम आत्मी पार्टी से सेपरेट होगा, लेकिन आम आत्मी पार्टी के सब कारिक करता क्योंकि ये तो उनका founding principle है जिसके आधार पर ये पार्टी बनीती therefore every volunteer, every member of the आम आत्मी पार्टी